हलो फ्रेंड्स मैं हूं सुदर सम्प्रकाश और आप देख रहे हैं योटुब चैनल गुरुचेकाचेक दस्तों एजुकेशन ना सिर्फ हर व्यक्ति के लिए जरूरी है बलकि ये उसका अधिकार है यही वज़ा है कि अपने मन पसंद इंवर्सिटी में अडमिशन लेने का मौका हर एस्ट्रेंट्स को मिले इसके लिए कटप मार्क सिस्टम की जगा सीवीटी लाया गया ताकि अगर किसी एस्ट्रेंट्स को किसी वज़ा से 12 में नमबर कम आये हो तो भी वो CVT में अच्छे नमबर से पास होकर अपनी पसंद के इंवर्सिटी में अडमिशन ले सके दोस्तों भार सरकार ने CVT सिस्टम की शुरूआत इसलिए की ताकि हर एश्ट्रेंट्स को एक बड़े से बड़े University में admission लेने का एक मौका मिलना चाहिए और इसमें cut-up marks की अर्चन ना आए दोस्तों आज की इस वडियो में हम बताएंगे कि CVT की तियारी कैसे करें ताकि exam में अच्छे नमरों से पास होकर अपने पसंद के university में admission ले सकें तो चलिए पहले कुछ points को note कर लीजिए जिससे आपको CVT exam की तियारी करने में help में लेगी सबसे पहले जानते हैं CVT क्या है exam pattern को जानिए syllabus की जानकारी होनी चाहिए पुराने papers से practice करें which subject पर ज़्यादा ध्यान दे दोस्तों अगर आप भी CVT exam की तियारी कर रहे हैं तो आपके लिए इन तमाम points को जानना जरूरी है अगर आप इन points पर अच्छे से काम करेंगे तो यकिन मानिए CVT का exam आपके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं रहने वाला है तो चली अपने पहले point से वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं CVT क्या है दोस्तों अगर आप CVT exam की तियारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको ये जाना जरूरी है कि CVT exam है क्या क्योंकि आप किस चीज का exam दे रहे हैं उसके बारे में अगर आपको जानकरी नहीं है तो फिर exam देने का कोई मतलब नहीं है दोस्तों दरसल CVT जिसका full form common university entrance test है अगर आसान सब्दों में कहें तो CVT exam किसी भी उनिवर्सिटी में परवेस करने का दरवाजा है यानि कि अगर आप किसी उनिवर्सिटी में admission लेना चाहते हैं तो आपको CVT का exam देना ही परेगा दोस्तों दरसल पहले हर उनिवर्सिटी में cut-off marks के अधार पर admission मिलता था लेकिन कई बार बड़े उनिवर्सिटी में cut-off marks इतना ज़ादा रहता था कि लाखों इस्ट्वेंट्स का बड़े उनिवर्सिटी में admission लेने का सपना अधूरा रह जाता था इसलिए cut-off marks की वयस्ता को खत्म कर CVT लागू किया गया ताकि जिन इस्ट्वेंट्स के नंबर 12 या graduation में कम भी आये हो तो भी वो CVT exam में अच्छे नंबर लाग कर बड़े उनिवर्सिटी में admission ले सके इसके बाद जानते हैं exam pattern जाने दोस्तों हर इस्ट्वेंट्स के लिए जानना सबसे ज़्यादा जोड़ी है कि वो जिस CUT exam के त्यारी कर रहे है उसका exam pattern क्या है आप खुछ सोचिए अगर आपको यही नहीं पता होगा कि exam कैसे लिया जाएगा तो क्या आप उसकी त्यारी कर पाएंगे जाहिर सी बात है आप उसकी त्यारी नहीं कर पाएंगे और अगर आपने किसी तरीके से त्यारी कर भी ली तो पास होने की संभबना बहुत कम होती है इसलिए एक्जाम पैटर्न को अच्छे से समझना हर एस्ट्रेंट्स के लिए जरूरी है वहीं अगर CVT एक्जाम पैटर्न की बात करें तो इसमें एक्जाम चार सेक्शन में होते हैं इसमें सेक्शन 1A, सेक्शन 1B, सेक्शन 2 और सेक्शन 3 दोस्तों सेक्शन 1A में 13 भासाएं होती हैं सेक्शन 1B में 20 भासाएं होती हैं सेक्शन 2 में 27 डोमिन एस्वेस्फिक विश्य होते हैं सेक्शन 3 में जेनरल टेस्ट होता है अगर आप भी CUT exam के त्यारी कर रहे हैं तो CUT की वेबसाइट पर जाकर आप अच्छे से इसके बारे में जानकारी जरूर ले लिजे इसके बाद जानते हैं syllabus की जानकारी होनी चाहिए तोस्तों कई इस्ट्रेंट्स को CUT का syllabus काफी hard लगता है लेकिन अगर आप मन लगा कर मेहनत करेंगे तो इस exam में अच्छे नमरों से पास होना काफी आसान हो जाएगा इसलिए अगर आप भी CUT exam के त्यारी कर रहे हैं तो इसके syllabus के बारे में अच्छे से जनकारी ले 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 और इसकी त्यारी अच्छे से करें वहीं अगर CUT के syllabus की बात करें तो इसमें general knowledge, current affairs, mathematics और editing इन तमाम subject से question पूछे जाएंगे तो exam से पहले इन subjects की त्यारी अच्छे से कर लें दोस्तों अगर आप NTA CVT undergraduate की त्यारी कर रहे हैं और आपको अच्छी बुक ढूणने में परिशानी आ रही है तो आप इस वीडियो के description में दिये गए लिंक पर क्लिक कर CVT की बुक देख सकते हैं क्योंकि लिंक Amazon का है और वहाँ बहुत सारी बुक एक ही जगा मौजूद है इससे आपको बुक सेलेक्ट करने में इजी हो जाएगा साथ ही सारी बुक पर अपटू 50% तक का डिसकाउंट मिलेगा आए देखते हैं मौवाइल स्कीन पर कि किस तरह लिंक पर क्लिक कर आप Amazon के वेबसाइट पर CVT की बुक देख पाएंगे और वहाँ से एक अच्छी इसके बाद जानते हैं पुराने पेपर से प्रैक्टिस करें दोस्तों CVT की तयारी के लिए आपको अलेक से टूशन कलास लेने की ज़रूत नहीं है अगर आपने 12 या फिर ग्रिजुशन में अच्छे से पढ़ाई की है तो यकीन मानिए इसकी तयारी करना बहुत बड़ी नहीं है बस आप इस बात का ध्यान रखें कि अगर आप CVT एक्जाम के तयारी कर रहे हैं तो आप पिछले साल के CVT के पेपर्स को सौल्व करना शुरू कर दें इससे आपको कई फायदे हैं जैसे आपको यह पता चल जाएगा कि इसमें किस तरह के कोशन पूछे जाते हैं और अगर आप इसके पुराने फिपर्स को सौल्व करके तयारी करते हैं तो आपको यह पता चल जाता है कि इन तमाम कोशन को सौल्व करने में आपको कितना टाइम लग रहा है उस हिसाब से आप एक्जाम में कोशन को सौल्व करने के नीती पना सकते हैं याद रखिए कि द जरूर होता है जैसे अगर कोई maths में तेज है तो हो सकता है कि उसकी English वीख हो अगर कोई reasoning में तेज है तो हो सकता है कि वो current affairs में वीख हो मतलब यह कि हर students का कोई न कोई विख subject जरूर होता है इसलिए हर students को अपने विख subject पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए अगर आप exam के time table भी बना रहे हैं तो उसे विख subject को ज्यादा समय थे और उसे तब तक पढ़ें जब तक आपका उस subject को लेकर concept के लिए ना हो जाए देखना exam से पहले आपकी त्यारी इतनी जरूर हो जाएगी कि अगर आप top 10 में जगा नहीं भी बना पाते हैं तो कम से कम इतने number जरूर ले आएंगे कि आपको university में admission मिल जाएगा तो दस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी आपको next वीडियो किस topic पर चाहिए आप हमें comment कर बता सकते हैं वीडियो को like और चैनल को subscribe जोर कीजिए thank you